कोरोना वायरस संक्रमण गांव में न फैले, इस हेतु पंचायत सचिव ने चलाया सफाई अभियान। समाज सेवियों ने सफाई कर्मियों को सम्मानित कर बढ़ाया हौसला। जी हां, कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के प्रकोप से बचने के लिए जारी lockdown टू की अवधि में सरीला तहसील के दोहल बुजुर्ग गांव में दो पुरुष और एक महिला सफाई कर्मी कड़ी धूप में भी निरंतर सफाई कर रहे हैं। आपको बता दें, गांव की सड़कों में साफ सफाई को सुनिश्चित करने के लिए सफाई कर्मी निरंतर कड़ी मेहनत से गांव को स्वच्छ करने में लगे हुए हैं। बुधवार को समाज सेवी अमित शुक्ला ने सभी सफाई कर्मियों को सम्मानित कर जलपान कराते हुए उनका हौसला अफजाई किया। दोहल गांव के समाज सेवी अमित कुमार शुक्ला ने ग्रामीणों से अपील करते हुए कहा है कि सभी लोग अपने घर के अंदर ही रहें, बाहर न निकलें। साथ ही सफाई कर्मियों सहित अन्य लोगों को मास्क वितरित किए। वहीं दूसरी ओर ग्राम पंचायत सचिव ऋषिता तिवारी इस सफाई अभियान को लेकर गंभीर नजर आईं। आपने बताया कि गांव की गलियां नियमित रूप से साफ और स्वच्छ कराई जा रही हैं। नियमित रूप से सफाई अभियान चलाया जा रहा है, जिससे वातावरण में बदलाव हो सके और गंदगी से गांव व क्षेत्र में बीमारी न फैले। उत्तर प्रदेश हमीरपुर से पंकज कुमार शर्मा की एक रिपोर्ट।
आज मेरे गांव धौल बुजुर्ग में एक नहीं तीन तीन सफाई कर्मी गांव की गलियों को साफ कर रहे थे। उसमें एक महिला सफाई कर्मी थी। ये देखकर मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई कि मेरे गांव में जो सफाई कर्मी है वो एक सफाई अभियान चलाकर गांव की गलियों को साफ कर रहे हैं। मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि सरकार द्वारा और जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उनके द्वारा मुझे निर्देश दिया गया है हम लोगों को, तो हम लोग गांव की गलियों को साफ कर रहे हैं। यह सुनकर मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई और मैंने उनका जो सम्मान है वो सम, उनको सम्मानित किया, उनका जो जलपान है वो कराया और पूर्व में भी मैं उनको मास्क वास्क वितरित कर चुका हूँ। बड़ा अच्छा लगा जिस तरीके से पूरे देश में कोरोना वायरस का कहर है और जिसके बाद से हमारा देश lockdown पर है और ये सफाई कर्मी अपनी जान जोखिम में डालकर मेरे गांव में साफ सफाई की व्यवस्था उसको सुनिश्चित कर रहे हैं।